Friend, Job Search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूँ। MCTE Mhow की तरफ से मैंने आपको जैसे बताया था Admit Card जारी हो चुके हैं और कैंडिडेट के रिसीव्ड भी होना स्टार्ट हो चुके हैं। फ्राइडे को ही कैंडिडेट का Admit Card जो भी पास के कैंडिडेट है उनके रिसीव्ड हो गए थे, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट इस कन्फ्यूजन में थे कि ईमेल आएगा, लेकिन अभी तक ईमेल नहीं जारी किया गया। लेकिन हो सकता है बाद में आपके पास ईमेल आए, क्योंकि ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ आपके Admit Card पर मेंटेन किया हुआ है। तो आप जो भी कैंडिडेट है जिनका भी Admit Card आ चुका है, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। अभी मैं आपको Admit Card भी दिखाऊंगा, किस स्टेट में किस स्टाफ से आपकी किस शिफ्ट में आपकी एग्जाम होने वाली है। मैंने आपको बताया था एग्जाम आपकी एक ही डे में होगी, सोलह तारीख को। आप बहुत बहुत सारे कैंडिडेट बहुत सारी फालतू बातें करते थे ग्रुप पे भी और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट मैंने देखे कि ये फालतू की वीडियो बना रहा है, जो भी कैंडिडेट को भ्रांति फैला रहा है, या आप जो भी कैंडिडेट मेरे से काफ़ी सालों से जुड़े हुए हैं उनको पता भी है कि मैं कोई भी फालतू की न्यूज़ नहीं लेकर आता और न ही मुझे कोई लाइक व्यूज़ की ज़रूरत है, आपकी किसी भी प्रकार की ज़रूरत नहीं है। मुझे सरकार ने, गवर्नमेंट ने जॉब दे रखी है, उसी के लिए मैंने आप चैनल ये ओनली हेल्प के लिए है। जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिलती है ज़रूर आपके साथ शेयर करता हूँ। ये चीज़ें जो भी कैंडिडेट जो भी बोली हैं उनके लिए मैंने टेलीग्राम ग्रुप से भी उनको हटा दिया है। मुझे सिंसियर कैंडिडेट जो भी पढ़ने वाले कैंडिडेट चाहिए, इसके अलावा मुझे किसी कैंडिडेट की ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी व्यूज़ की ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई भी पैसे की ज़रूरत, आपके पैसे की ज़रूरत नहीं है। जो भी सिंसियर कैंडिडेट हैं वही मेरा वीडियो देखें और वही मेरे साथ ऐड रहें, बाकी के सारे हट जाएँ, मुझे किसी की भी ज़रूरत नहीं। स्क्रीन पे आप ये Notification देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि आपके परसेंटेज बेस पे Admit Card जारी किए जाएंगे, सभी कैंडिडेट के Admit Card नहीं आएंगे, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ। पेंटर की यूआर की एक पोस्ट थी जिसमें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए थी, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए साठ परसेंट पे भी Admit Card यहाँ पे आ जाएंगे। कारपेंटर के लिए भी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट मतलब फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट थी, यहाँ पे भी साठ परसेंट पे भी आपके Admit Card आ जाएंगे। चौकीदार की जो पोस्ट थी टोटल छः पोस्ट थी, जिसमें एक ओबीसी की और पाँच जनरल की। यहाँ पे एक कैंडिडेट का जो Admit Card आया सेवेंटी परसेंट पे आया है, लेकिन उन्होंने अभी कैंडिडेट ने जो भी Admit Card नहीं शेयर किया वो अलग बात है, लेकिन सेवेंटी परसेंट पे उन्होंने बताया कि उनका Admit Card आ चुका है। उसके बाद में सिविल मोटर ड्राइवर के लिए जो Admit Card है, दो पोस्ट एक्सर्विसमैन की थी, बाकी की जो पोस्ट हैं उसमें साठ परसेंट पे भी चांस हैं कि Admit Card आ जाएंगे। इक्विपमेंट रिपेयर के लिए भी आप एक्सर्विसमैन की पोस्ट थी, यहाँ पे भी साठ से भी कम में जो भी Admit Card जारी हो जाएंगे। ग्राउंड्समैन है तो यहाँ पे सत्तर से प्लस ही Admit Card जारी होंगे। मैसेंजर के लिए सत्तर प्लस ही Admit Card आएंगे। स्टोर कीपर के लिए भी सत्तर प्लस के ही Admit Card जारी आएंगे। इसके बाद में टेलर के जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए तो यहाँ पे पोस्ट में पचास परसेंट वाले के भी Admit Card जारी हो जाएंगे। टेलीकम्युनिकेशन जो भी है मैकेनिक की, उसके भी लिए भी दो पोस्ट थी, एक एक्सर्विसमैन की, यहाँ पे भी साठ या पैंसठ परसेंट पे आपके Admit Card जारी हो जाएंगे या इससे भी कम में आपके Admit Card देखने को मिलेंगे।
कुक के जो Admit Card हैं दो पोस्ट हैं यहाँ पे, जो दोनों पोस्ट हैं एक एक्स सर्विसमैन के लिए, बाकी की जो पोस्ट हैं यहाँ पे आपको 65 पे प्लस आपको Admit Card देखने को मिलेंगे। दफ्तरी के लिए एक पोस्ट है, 70 प्लस ही Admit Card मिलेंगे। गार्डनर के लिए भी 70 प्लस, फटिक मैन के लिए भी आपकी जो पोस्ट है उसमें भी 70 प्लस ही Admit Card मिलेंगे। एलडीसी के लिए 60% पे भी Admit Card आ गए हैं। एक कैंडिडेट हैं जिनका आगरा का है, बाकी की जो भी भोजपुर पास के कैंडिडेट हैं, इंदौर के, महू के या जो भी एमपी के कैंडिडेट हैं, उनके पास admit card by post, register post के माध्यम से रिसीव। सिलेबस जानना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि सब ट्रेड का अलग अलग सिलेबस है और अलग अलग टीयर में आपकी एग्जाम कंडक्ट होगी, तो आपके लिए सिलेबस बहुत ज़रूरी है। आपने यदि अभी तक सिलेबस नहीं देखा है तो सिलेबस देखकर ही एग्जाम जाएं, देने जाएं, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। पहले एलडीसी पद के लिए अच्छी खासी पोस्ट हैं, आठ पोस्ट हैं। टीयर वन होगा, टीयर टू होगा। टीयर वन में ओएमआर शीट बेस आपकी एग्जाम होगी। टीयर टू में आपका जो रहने वाला है, जो भी आपका पेपर भी रहेगा ऑफलाइन जो आपका, और उसके बाद में टाइपिंग भी आपकी होगी। तो ये दोनों चीज़ें आपकी रहेंगी। पहले आप टीयर वन की एग्जाम देख लीजिए, जिसके लिए आपके Admit Card जारी किए गए। टीयर वन जो कि ओएमआर शीट बेस एग्जाम होगी, उसमें आप यहाँ पे सिलेबस देख सकते हैं, जो कि आपके जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग आपके 25 क्वेश्चन रहेंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन रहने वाला है और 50 मार्क्स के रहेंगे टोटल। इसी प्रकार से इंग्लिश लैंग्वेज 25 क्वेश्चंस रहेंगे और न्यूमेरिकल आपके 25 नंबर के रहेंगे, सॉरी 25 क्वेश्चंस रहेंगे और जनरल आंसर भी आपके 25 क्वेश्चंस रहेंगे। यहाँ पे टोटल इस प्रकार से आपका 200 नंबर का पेपर रहेगा और 100 क्वेश्चंस आपके रहेंगे। उसके बाद में 60 मिनट आपको ओनली मिलने वाली है, 60 मिनट का टाइमिंग आपको मिलेगा, 100 क्वेश्चन आपको करने हैं, जिसमें रीजनिंग भी है और मैथमेटिक्स भी। तो आप सोच सकते हैं टाइम का कितना महत्व यहाँ पे रहने वाला है। यदि आपने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप करने की कोशिश कर सकते हैं तो कर सकते हैं यहाँ पे आप, और माइनस मार्किंग भी आपकी रहने वाली है, 0.50 आपके यहाँ पे माइनस मार्किंग भी रहेगी। टीयर टू में क्या होगा? टीयर टू में आपका डिस्ट्रीब्यूटिव पेपर रहेगा, जिसमें आपका एसे राइटिंग और लेटर राइटिंग आपके होंगे। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका 100 मार्क्स का पेपर रहने वाला ही आपका एक घंटे का। और टीयर थ्री जो टीयर टू में भी आपका सेकंड फेज रहेगा, उसमें होगी आपकी टाइपिंग, टाइपिंग होगी उसमें जो कैंडिडेट यहाँ पे देख सकते हैं टीयर थ्री के लिए टाइपिंग आपकी रखी गई है। टाइपिंग टेस्ट आपकी 35 इंग्लिश में और 30 हिंदी में। यहाँ पे आप टाइपिंग नहीं क्लियर कर पाएंगे 10 मिनट में, तो आपका पूरा पेपर बर्बाद, पूरी मेहनत बर्बाद, टाइपिंग यदि आपको क्लियर नहीं की पाए तो। पिछले साल भी ऐसा ही हुआ था, बहुत सारे कैंडिडेट टाइपिंग में ही फेल हो गए थे, जो भी आपकी अच्छी खासी एग्जाम निकाली लेकिन टाइपिंग में फेल हो गए। इसके बाद में सेकंड फेज आप जो सेकंड जो पोस्ट है, चौकीदार, मैसेंजर, दफ्तरी, गार्डनर, इनके लिए आपका ओएमआर शीट बेस आपकी एग्जाम रहेगी टीयर वन की, जिसमें आपके यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग पच्चीस नंबर की, न्यूमेरिकल आपके पच्चीस नंबर की, इंग्लिश आपकी पचास नंबर की, इंग्लिश पचास नंबर की और जनरल आंसर्स भी पचास नंबर के। ये टोटल आपको 120 मिनट दो घंटे का आपको टाइमिंग मिलेगा। यहाँ पे अच्छा खासा टाइमिंग आपको मिल जाएगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके रहेंगे, 120 मिनट आपको मिलेंगी, फिर भी आपको जल्द से जल्द करना होगा। यहाँ पे आपकी 0.5 आपकी जो भी है मार्क्स नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी।
इसके बाद में इसमें भी आपका टीयर टू होगा। आप देख रहे हैं ये टीयर टू जो होगा ये बाद में कंडक्ट होगा, पहले आपका जो भी पेपर होगा वो सभी ओएमआर सीट बेस्ड पेपर ही रहने वाला है सोलह तारीख को। बाद में इसके कॉल लेटर जारी किए जाएंगे। टीयर टू में आपका एस्से लिखवा सकते हैं, जो भी आपका लेटर लिखवा सकते हैं हिंदी लैंग्वेज में या इंग्लिश लैंग्वेज में। ये पचास नंबर का रहेगा और तीस मिनट आपका टाइमिंग दिया जाएगा। तो ये भी रहने वाला है। जो भी कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि एमटीएस वगैरह दसवीं पास वाली वैकेंसीज में क्या रहेगा, तो ये भी आपका पचास नंबर का रहेगा, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसके अलावा painter, carpenter, civil motor driver, communication mechanic, equipment repair, groundsman, fatigue man, cook, store keeper, उसके बाद में टेलर, इनके लिए आपका टीयर वन ये रहेगा, जिसमें आप देख सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग पच्चीस नंबर की पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, पच्चीस नंबर के न्यूमेरिकल सेम आपका जो भी पच्चीस नंबर के जो पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद में इंग्लिश पच्चीस नंबर की, इस प्रकार से सौ नंबर का आपका ये पेपर रहेगा और नब्बे मिनट डेढ़ घंटे का टाइमिंग आपको मिलेगा। सौ क्वेश्चन और नब्बे मिनट आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो इसमें सबसे ज़्यादा टाइमिंग आपको आपको मिलने वाला है। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे भी रहेगी, zero point zero five, zero point two five आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। सेकंड में सेकंड में आपका होगा टीयर टू। टीयर टू में आपकी स्किल टेस्ट रखा गया है, इसमें कोई भी एग्जाम वगैरह नहीं होगी, डिस्ट्रिक्टिव पेपर नहीं होगा। यहाँ पे करना होगा स्किल टेस्ट देना होगा। जो भी कुक वगैरह है, सिविल मोटर ड्राइवर है, वहाँ पे क्वालिफाई नेचर मतलब यदि पास या फेल, मतलब आप स्किल टेस्ट में पास होते हैं तो आपको इन या फेल होते हैं तो आउट, सीधा सी बात है। यहाँ पे आप ड्राइवरिंग करवा के देखी जाएगी, बाकी अदर जो भी आपके कुक वगैरह आपका खाना बनवा के देखा जाएगा, ये सभी चीज़ें आपसे करवाई जाएंगी। तो यदि सिलेबस के अनुसार आप तैयारी नहीं करके गए तो आपका प्रॉब्लम हो सकती है। पहले ऑब्जेक्टिव टाइप और ओएमआर सीट बेस ही एग्जाम होगी, उसके बाद में ही आपकी जो एग्जाम होगी, जो डिस्ट्रिक्टिव पेपर या जो भी स्किल टेस्ट, एक महीने के अंदर अंदर सब कुछ हो जाएगा। आप जो सोच रहे हैं ये ओएमआर सीट बेस्ड एग्जाम होगी, तुरंत आपका एक महीने के अंदर रिजल्ट जारी होके आपका स्किल टेस्ट भी कंडक्ट हो जाएगा और उसके एक महीने के अंदर अंदर आपकी ज्वाइनिंग भी कंप्लीट हो जाएगी। तो आपको बहुत कम टाइम मिलने वाला है। अब अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। जो भी कैंडिडेट अपने दिमाग में फिट कर रखा है, भेजे में फिट कर लें कि Admit Card दस दिन के अंदर अंदर पूरे आ जाएंगे। एक कैंडिडेट ये बोल रहा था पिछली बार एक महीने में Admit Card आए थे, इस बार तो दस दिन भी नहीं बचे हैं, पंद्रह दिन भी नहीं बचे हैं, क्या सीधे एग्जाम के जो Admit Card वहीं पे सेंटर पे देंगे? ऐसी बातें बोलना आपको शोभा नहीं देती है। जो भी कैंडिडेट हैं अच्छे से अपनी एग्जाम की तैयारी करिए और जो भी आप कैंडिडेट हैं, जो भी सेंसिटिव कैंडिडेट हैं, जो भी आपके सिंसियर कैंडिडेट हैं, वही मेरे से ऐड होते रहे। बाकी के आपको Admit Card अभी दिखा देता हूं कि Admit Card आ चुके हैं, जो भी डेट मैंने दी थी, और तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट होगी। जो भी पेपर आपने, हो सकता है आपने तीन जो भी आपके अप्लाई किए थे फॉर्म, हो सकता है तीनों एग्ज़ाम भी दे पाएँ आप, क्योंकि तीन Admit Card यदि आपके जारी हो सकते हैं, ये भी आपके लिए बहुत अच्छी बात है। स्क्रीन पे आप ये Admit Card देख सकते हैं। चौदह मई को ही ये Admit Card सिग्नेचर हुए हैं। जो भी आपके मिलिट्री कॉलेज और टेलीकम्युनिकेशन engineering Mhow MP की तरफ से यहाँ रोल नंबर दिए गए हैं, नाम सब कुछ दिया गया है, मोबाइल नंबर भी दिए गए हैं, ईमेल आईडी भी आपकी दी गई है। ईमेल आईडी पर हो सकता है बाद में आपके मैसेज भी आ जाएं। जो भी कैंडिडेट लास्ट में बचेंगे उनके पास लास्ट में मैसेज ही आएंगे, काफ़ी क्योंकि जो टाइम बहुत कम बचा है Admit Card सेंड करने में, तो लास्ट में ईमेल ही सेंड की जाएंगी। एलडीसी पद के लिए टीयर वन के लिए एग्जाम है, मैंने आपको बताया है, जैसे कि आपकी अलग अलग टीयर वन टू थ्री आपकी रहने वाली है एलडीसी पद के लिए। एलडीसी पोस्ट के लिए इनके 93 परसेंट है, लेकिन मुझे एक कैंडिडेट जो भी मिला है उसके 60 परसेंट पे आगरा के कैंडिडेट है उनका Admit Card आ चुका है। तो आप कैंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी बात है। इसमें एग्जिमिट जो भी एग्जाम है उसको 16 जून की रहेगी, तीन शिफ्ट में एग्जाम रखी गई है। पहले 16 जून में आपकी एलडीसी पद के लिए रहने वाली है, इसमें हो सकता है और भी पद के लिए आपको ऐड की जाए इस एलडीसी के साथ साथ। इसमें आपकी छः बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है, साढ़े सात बजे गेट क्लोज हो जाएंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल महू जो कि स्टेशन से ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, वहाँ पे आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है। तो यहाँ पे आपको जो भी क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कोलेटर ये जो दिया गया है ये आपको लेके जाना है। Admit Card इसके नीचे लगा हुआ है जिसमें आपकी फ़ोटो लगी है, जो कि आपने जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त आपने भेजा था उस पर भी साथ में आया है, वो भी आपको लेकर जाना है। इसके बाद में एक वैलिड आईडी आपको लेके जानी है, एक ब्लैक ब्लू बॉल पेन आपको लेकर जानी है और साथ में क्लिप बोर्ड भी लेकर जाना है। क्लिप बोर्ड मतलब आपको नीचे बिठाकर भी एग्ज़ाम दिलाई जा सकती है, इसलिए लेके जाना है। जो भी मेरिट कैंडिडेट हैं, जो भी कि आपने पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त आपका नाम दूसरा था, अब दूसरा हो गया है, यदि आपने ऐसा कुछ हो गया हुआ है तो आपके साथ, तो वो आपको एफिडेविट बनाकर आपके साथ ले जाना है। फिजिकली हैंडीकैप्ड जो कैंडिडेट हैं उनके लिए कुछ आपका इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। पंद्रह जून को ही आपको केएलपी गेट पर महू में आपको पहुंचकर वहां पे एमसीटी में आपको अपने जो भी यदि क्लिक है मतलब जो भी आपके एग्जाम देगा उसकी फ़ोटो और सब कुछ आपको जमा करना होगा। इसके बाद में not carry for the item examination centre पे कोई भी किसी भी प्रकार का आइटम न लेकर जाएं। इसके बाद में आपकी पानी की बोतल होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट पानी की बोतल ज़रूर आप ले जा सकते हैं। सैनिटाइज़र आप लेके जा सकते हैं, मतलब आप पानी की बोतल ज़रूर लेकर जाएं क्योंकि गर्मी बहुत है, पानी की व्यवस्था नहीं हो, क्योंकि आपके जैसे बार बार में उठकर नहीं जाने दिया जाता, तो आप पानी की बोतल ज़रूर साथ में लेकर जाएँ। ये बात ज़रूर आप दिमाग में फिट कर लें। बाकी अदर कोई भी डॉक्यूमेंट की आपकी ज़रूरत नहीं है। ये तीन नंबर ये डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, यही डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं। इसके अलावा कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको नहीं लेकर जाना है। इसके बाद में वेन्यू लोकेशन सब कुछ आपका जो दिया गया है उसी के आधार पर आपको जाना है। यदि आप किसी भी प्रकार का वहाँ पे अरेंजमेंट वगैरह नहीं किया होगा, स्टे रुकने के लिए भी कोई व्यवस्था नहीं है, बाहर आप स्टेशन के पास बहुत सारे लॉज होटल मिल जाएंगे, वहाँ पे आप रुक सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। रेलवे स्टेशन पे भी आप रुक सकते हैं, वहाँ पे वेटिंग रूम वगैरह पर आप यूज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए महू स्टेशन पे कोई भी ट्रेन अवेलेबल नहीं है क्योंकि वहाँ पे काम चल रहा है, तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। इंदौर आपको उतरना होगा, वहाँ से तीस किलोमीटर दूर स्थित है महू, वहाँ से बस में, ऑटो से बस का साधन आप ले सकते हैं। दिन में पहुँचते हैं तो यदि सही टाइम पे पहुँच जाएंगे तो आप, यदि रात में पहुँचते हैं तो आपको कोई भी साधन नहीं मिलेगा। सुबह सुबह आपको बस ही साधन मिलेगी, तो आप यहाँ पे महू के लिए इस प्रकार से जा सकते हैं। यहाँ पे आप सिग्नेचर वगैरह देख सकते हैं प्रेजेंटिंग अफसर के। बाकी के जो भी कैंडिडेट हैं, ये आपकी किसी प्रकार की अदर कोई क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको दिखा दूं कि बहुत सारे टेलीग्राम ग्रुप पर पहले भी previous question paper मेरे रखे हुए हैं, वो आप यूज कर सकते हैं, देख सकते हैं। और एमसीटी का पुराना पेपर भी आपको हाथ से टाइप किया हुआ मॉडल पेपर, वो सब भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर पिन मैसेज में मिल जाएंगे, वहाँ से आप चेक कर पाएंगे। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पे पिन मैसेज में आप जाके चेक कर सकते हैं। ये इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, यहाँ पे पिन मैसेज है, पिन मैसेज में जाकर आप बहुत सारे question paper आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एओसी का लेटेस्ट question paper भी अपने मैंने अपलोड किया हुआ है। बहुत सारे और भी question paper आपके अपलोड किए हुए हैं जो कि आर्मी ग्रुप सी के, एमसीटी के बहुत सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सीरीज के साथ आपको पूरे पेपर सेट भी आपके अपलोड किए हुए हैं और आपकी आंसर की के साथ वो भी आप देख सकते हैं। जो भी कैंडिडेट हैं इससे आप आराम से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपनी कर सकते हैं, जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी कैंडिडेट हैं, अब किसी के अलावा कोई क्यूरी आपको लग रही है, आपको लगता है इस चैनल पे कुछ अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, तो ज़रूर आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।